माता लक्ष्मी का वाहन उल्लू क्यों? सामान्यतः कहा जाता है कि माता लक्ष्मी का वाहन उल्लू है, लेकिन शास्त्रों के मुताबिक माता लक्ष्मी के तीन वाहन हैं, उल्लू, गरुड़ और गज। आइए क्रमशः जानते हैं इनकी विशेषता के बारे में। चलिए अब जानते हैं कि माता लक्ष्मी का वाहन उल्लू क्यों है। आपको बता दें कि उल्लू साधारण पक्षी नहीं है, बल्कि विशेष प्रतिभा व विलक्षण दृष्टिकोण का प्रतीक है। कठिन से कठिन या विपरीत परिस्थिति में भी सकारात्मक सोच का प्रतीक है। वह सामान्य से हटकर प्रतिभाशाली विचारधारा का प्रतीक है। वह उस समय भी देखने की क्षमता रखता है जब सामान्य लोगों को कुछ नजर नहीं आता। वह व्यापारिक प्रवृत्ति का संकेत है। उल्लू निर्भयता व क्षमता का प्रतीक है और यही कारण है कि माता लक्ष्मी उल्लू की सवारी करती है। अब बात करते हैं गरुड़ की। गरुड़ भगवान विष्णु का वाहन है, जिस कारण माता लक्ष्मी गरुड़ की सवारी करती है। और गरुड़ दूरदृष्टि, लक्ष्य साधना, अनुशासन, दृढ़ता और कुशलता का प्रतीक है, इसलिए वह गरुड़ की भी सवारी करती है। अब बात करते हैं गज की, कि माता लक्ष्मी गज की सवारी क्यों करती है। क्योंकि गज शक्ति व बुद्धिमत्ता का प्रतीक है। वह शक्तिशाली है पर विनम्र प्रकृति का जीव है, क्योंकि शक्ति सदैव विनम्रता से ओतप्रोत होती है। या कह सकते हैं कि वास्तविक रूप से ताकतवर व्यक्ति सदैव ही विनम्र होता है, उसे अपने शक्ति प्रदर्शन की आवश्यकता नहीं होती। अब यदि हम व्यवहारिक रूप से माता लक्ष्मी को समझें तो वह भौतिकता या भौतिक साधन प्राप्त करने की वह ताकत है जो हमें दृढ़ संकल्प, दूरदृष्टि, तथ्यपरक विचारधारा, अनुशासन, विनम्रता, उदारता, कठिन परिश्रम से प्राप्त होती है। तो दोस्तों, आवश्यकता है स्वयं के अंदर परिवर्तन लाने की। यकीन माने ऐसा करने से सदैव माता लक्ष्मी आपके साथ रहेंगी। बाकी सभी कार्य सिर्फ भ्रमित करने के लिए हैं। दोस्तों, deepawali का समय अपने लक्ष्य सिद्ध करने का उत्तम समय है। मन व चेतना को मिलाने का उत्तम समय है। तो प्रयास करें, आप वह सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं जो आप चाहते हैं। बस इन बातों को समझना होगा, क्योंकि समय बहुत उत्तम है। तो दोस्तों, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों व परिजनों को भी शेयर करें और सब्सक्राइब कराएं। हम इस चैनल पर ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियां आपको देते रहेंगे।